वानरिंद जातक, वानरिंद जातक कथा नंबर 57। एक बंदर था, बंदर की कहानी है। बंदर बड़ा चतुर और चालाक था। तो बंदर क्या करता था, वो पेड़ों पर ढूंढता था कि उसे मीठे फल कहाँ मिलेंगे। लगभग सारा जंगल उसने छान मारा। एक जगह ऐसी थी जहां पानी के तालाब के बीच में एक टापू था। उस टापू पे पेड़ लगे हुए थे और उस पे जामुन के पेड़ों पे बड़े अच्छे अच्छे जामुन लगे हुए थे। बंदर ने वहां जाने का उपाय सोचा, क्योंकि बंदर बड़ा चालाक था। उसने देखा कि कहाँ कहाँ से वो टप कर या जंप कर कर जा सकता है। तो उसने वो रास्ता ढूंढ लिया जहां से वो पत्थरों के ऊपर टप के कूद कूद के और वो टापू तक चला गया। और टापू पे जाके उसने पेड़ पे चढ़ के वो जामुन खानी शुरू की। <clears throat> जब वो जामुन खाता था तो उसका रोज का नियम बन गया, वो टप करता, कूद कूद के आता और पेड़ पे चढ़ता, जामुन खाता और चला जाता। उस टापू के जो पानी भरा होता उसमें एक मगरमच्छ का परिवार भी रहता था, उसकी पत्नी, उसके बच्चे। तो उसकी पत्नी उस बंदर को रोज टपते हुए देखा करती थी। उसकी पत्नी के मुंह में पानी आ गया कि इस बंदर का हृदय मांस यानी कि इसका दिल खाना चाहिए, क्योंकि ये बड़ा हष्टपुष्ट और मोटा बंदर है और बहुत दिन से हमने ताज़ा मांस भी नहीं खाया। तो उसने मगरमच्छ से कहा कि मुझे इसका हृदय मांस, हृदय मांस, पाली में हृदय बोलेंगे, हृदय मांस, हृदय मांस को हृदय मांस बोलते हैं। तो हृदय मांस मुझे चाहिए, हृदय का मांस चाहिए, यानी हार्ट का मीट चाहिए, <clears throat> वो मुझे ला के दो। तो मगरमच्छ ने सोचा कि मैं कोई तरकीब लड़ाता हूं जिससे कि मुझे इसका मांस खाने को मिल जाए। तो वो बंदर जब अगले दिन आया, उसने टप के वहाँ से पत्थरों से कूद के और जब वो टापू पे चला गया तो वहाँ उसने खाना खाया। इस बीच में क्या हुआ कि मगरमच्छ जो पत्थर जिनसे वो टाप के जाता था वहाँ पर लेट गया और मक्कड़ बना के पड़ गया, सांस रोक के पड़ गया, ऐसे जैसे मिट्टी का ही टापू हो, चुपचाप। जब बंदर वापस जाने लगा तो बंदर ने देखा कि ये जो टापू है, ये जो बीच में उभार था जहाँ से मैं टपता था, जहाँ से मैं जंप करता था, ये कुछ ज़्यादा ऊंचा हो गया। पहले इतना ऊंचा नहीं था। वो चतुर था, दिमाग का तेज था। तो उसने कहा कुछ गड़बड़ लगती है, लगता है कि मगरमच्छ आके यहाँ लेट गया <clears throat> और वो मुझे खाना चाहता है। तो उसने कहा पता करना चाहिए। तो उसने कहा अरे पत्थर, अरे पत्थर, क्या हुआ, आज तेरी तबीयत तो ठीक है।
पत्थर से आवाज़ नहीं आई। जब पत्थर से आवाज़ नहीं आई तो उसने दोबारा कहा, अरे पत्थर भाई क्या हो गया, आज तो यार बोल ही नहीं रहे हो आप, नाराज हो क्या? अब तो मैं आपके ऊपर कूदता भी बड़े आराम से हूँ, आप उस दिन कह रहे थे कि मैं बहुत ज़ोर से कूदता हूँ, आपको चोट लगती है, और आज आप बात ही नहीं कर रहे हो। पत्थर फिर नहीं बोला, क्योंकि मगरमच्छ ने सोचा कि मैं बोला तो पता चल जाएगा। फिर उसने दोबारा कहा, क्या बात है, तबीयत खराब है क्या? इस तीन बार के कहने पे जो मगरमच्छ था उसका दिमाग घूमा। उसने कहा कि ये पत्थर बोलता होगा तभी ये आता है, अगर ये मैं नहीं बोलूँगा यानी पत्थर नहीं बोलेगा तो ये आएगा नहीं, तो मुझे खाने को मिलेगा नहीं। तो उसने कहा, हाँ आज तबीयत थोड़ी सी मेरी ख़राब है, और तुम सुनाओ जामुन अच्छे थे जो तुमने खाए? तो उसने कहा, हाँ जामुन बहुत अच्छे थे और ठीक बात है। तो उसने कहा, तुम कौन हो? अब मच्छर, अब जो मगरमच्छ था उसने कहा कि भेद खुल गया है। उसने कहा, मैं मगरमच्छ हूँ और मैं, मेरी जो पत्नी है वो तुम्हारा हृदय मांस खाना चाहती है और मैं इसलिए लेटा हुआ हूँ। तो बंदर बड़ा धैर्यवान और समझदार था। उसको धति बोलते हैं, धयति बोलते हैं पाली के अंदर, या हिंदी में बोलते हैं धरती। यानी धरती का मतलब है कि बहुत ज़्यादा अच्छा मैनेज करने वाला और बहुत सहनशील ऐसे व्यक्ति को। और वो बहुत ज़्यादा समझदार भी था और क्विक माइंड था, यानी कि उसके जो मन मस्तिष्क की जो गति थी वो बहुत अच्छी थी, उसे सुलझाना आता था। और वो अपने वचन का भी पक्का था, वो झूठा भी नहीं था और उसमें त्याग की भावना थी, वो चीज़ें छोड़ भी सकता था। तो उसने कहा, अच्छा ठीक है। मगरमच्छ ने जब कहा कि मैं खाना चाहता हूँ, उसने कहा ठीक है, तुम अपना मुंह खोलो, तुम अपना मुंह खोलो और मैं तुम्हारे मुंह में स्वयं जंप करके आता हूँ, ऐसा उसने कहा। तो मगरमच्छ ने अपना पत्थर पे मुंह खोल दिया और मुंह खोल के वो इंतजार करने लगा। जैसे ही मगरमच्छ ने अपना मुंह खोला, मगरमच्छ की खास बात है कि अगर वो मुंह खोलेगा तो उसे सामने का दिखाई नहीं देगा, क्योंकि मुंह खोलते ही उसकी आंखें के आगे उसका मुंह आ जाता है। ये उसके साथ में, और ये बात बंदर को पता थी क्योंकि वो चतुर था, बुद्धिमान था। तो उसने मुंह खोला तो उसे ये नहीं पता चला कि सामने वाला क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। <clears throat> और बंदर ने धरती की माँ ने प्रयत्न किया, जंप किया, और बंदर वहां कूदता हुआ और उसके मुंह के ऊपर एक जंप लगाता हुआ और कूद के पार करके चला गया। और जाके बोला, अरे मगरमच्छ भाई, मैं तो आपके मुंह में आया, आपने मुझे खाया ही नहीं। ऐसा कह के और उसको बाय बाय टाटा करके चला गया। तब मगरमच्छ ने ये गाथा कही, ये बात कही जो पाली के अंदर आती है कि जो व्यक्ति, ये यहाँ उसने बंदर के लिए कहा है, वैसे ये चूंकि ये मॉरल कहानियाँ हैं, ये सील समाधि और प्रज्ञा की हैं, इसलिए सारी कहानियों में सील समाधि प्रज्ञा के बारे में बताया जाता है। पहली जो मैंने आपको जातक नंबर तीन कहानी बताई थी सोने की कटोरी वाली, उसमें भी ये नियम आता है कि लालच नहीं करना चाहिए। लालच करने से नुकसान होता है, व्यक्ति मर भी जाता है। वो जो व्यापारी था लालची, वो मर गया। उस कहानी का उद्देश्य वो था। और इस कहानी का उद्देश्य इस गाथा के अंदर ये है, जो मैं आपको सिंपल शब्दों में बताता हूँ। <clears throat> वैसे बंदर के लिए है, मगर सभी मनुष्य के लिए कहा गया है कि जो मनुष्य अपने वचन का सत्य होता है, यानी कि अपने वचन का पालन करता है, अपनी बात का, वचन का माने बात का पालन करता है। क्योंकि बंदर ने अपने वचन का पालन किया, उसने कहा कि मैं आपके मुंह में आता हूं, तो उसने झूठ नहीं बोला, वो मुंह में गया। और जिसके अंदर धम्म होता है, प्राकृतिक होता है और बड़ी गति उसके मन की तेज होती है, यानी वो चतुर होता है, विचार बुद्धि वाला होता है। तो वो विचार बुद्धि था, उसे ये पता था कि जब ये मुंह खोलेगा तो ये मुझे देख नहीं पाएगा। तो ये युक्ति थी उसकी, विचार बुद्धि थी, समझ थी उसकी, प्रज्ञा थी। फिर उसने प्रतन भावना की, यानी कि उसमें धृति थी, उसमें साहस भी था और उसके अंदर वो करने के लिए सहन शक्ति भी थी। तो उसने जंप लगाई बड़ी, पहले दिन के मुकाबले बड़ी जंप लगाई, ज़्यादा उसने यत्न किया, पतन किया। और फिर उसने त्याग भी किया, यानी कि वो रिस्क लेने के लिए वो तैयार भी हो गया कि अगर ये मुझे पकड़ भी लेगा तो भी कोई बात नहीं है, मगर उसने अपना पतन किया। तो वो ये कहता है कि जो व्यक्ति इन चार बातों को रखता है या करता है, वो अपने शत्रु पे भी विजय पा सकता है, यानी शत्रु भी को भी वो जीत सकता है, उसका भी दिल खुश कर, कर सकता है, प्रसन्नता प्राप्त कर सकता है। ये इस कहानी का मॉरल पार्ट है, मॉरल एजुकेशन है, आचार यानी कि जो सदाचार की शिक्षा है वो ये है। एक कहानी और भी चलती है, <clears throat> क्योंकि जो वानरेंद्र करके है, ये जातक है, इसको थोड़ा सा टिल्ट कर दिया गया है दूसरी कहानी में। दूसरी कहानी क्या है जो चलती है और जो सुनाई जाती है बचपन से, जो हमने भी सुनी है, उसमें यह कहा जाता है कि एक बंदर जाता है नदी को पार करता हुआ, टापू को पार करता हुआ, और उसकी मगरमच्छ से दोस्ती हो जाती है। मगरमच्छ बड़ा भूखा था, वो पेड़ पर चढ़ के जामुन तोड़ता है और बंदर को खिलाता है, उस मगरमच्छ को खिलाता है। मगरमच्छ वो मीठे जामुन खा खा के बड़ा खुश होता है। उसके बाद में वो एक दिन उन मीठे जामुन को अपनी पत्नी के लिए लेके जाता है। पत्नी जब वो जामुन खाती है तो उसके मन में लालच आ जाता है। वो कहती है कि अरे जब जामुन इतनी मीठी हैं तो जो रोज़ जामुन खाता होगा उसका दिल कितना मीठा होगा, और मैं उसका दिल खाना चाहती हूँ। वो अपने पति से इसकी ख्वाहिश करती है। जो मगरमच्छ है वो बड़ा बेवकूफ़ सा है। <clears throat> वो कहता है अच्छा ठीक है, वो मेरा दोस्त है, मैं कैसे करूँगा, उसको कैसे लाऊंगा। तो वो कहता है ये तो ठीक बात नहीं है, मगर चल तुम नहीं मानेगी तो मुझे लेके आना पड़ेगा। तो वो बंदर से जामुन ले लेता है, और जामुन लेने के बाद, क्योंकि वो बंदर को रोज़ उस पानी में पार कराता है अपने ऊपर, तो जो जम, जामुन लेके जब वो बंदर को नदी की तरफ छोड़ने जाता है तो उसके पे बात रुकती नहीं है। वो कहता है कि बंदर भाई, तुम्हारी मेरी दोस्ती पक्की है, मगर क्या है कि मेरी जो पत्नी है वो तुम्हारा दिल खाना चाहती है। वो कहती है कि जिसके जामुन इतने मीठे हैं उसका दिल कितना मीठा होगा, मैं क्या करूं, वरना वो मुझे ऐसे कहेगी और वैसे कहेगी और आज वो तुम्हें मारेगी और तुम्हारा वो खाएगी। तो बंदर बड़े कुशाग्र बुद्धि का दिखाया है और वो कहता है कि अरे भाई, ये तो आपने बड़ा अच्छा किया कि अगर आपकी पत्नी मेरा दिल खाएगी, ये तो अच्छी बात है कि चलो उनका दिल खुश हो जाएगा, मगर आप मुझे पहले बताते, अगर आप मुझे पहले बताते तो मैं तो दिल जामुन के ऊपर पेड़ के ऊपर छोड़ आया। आपको पता है कि हम जितनी बंदर जात वाले लोग हैं वो अपना दिल अपने साथ लेकर नहीं चलते, हम अपना दिल तो पेड़ पर टांग के रखते हैं हमेशा। दिल हमारा पेड़ पर टांगा हुआ रह जाता है और हम बिना दिल के चलते हैं। अब अगर दिल खाना है तो आप मुझे इसके पार ले लिए चलो और मैं आपको जो दिल है वहाँ से लेके साथ चलूँगा। तो कहता चलो ठीक है। तो वो उसको पेड़ पर छोड़ता है और पेड़ पर चढ़ने के बाद में बंदर कहता है भाई मगरमच्छ टाटा बाय बाय, हमारी दोस्ती तुम्हारी दोस्ती बस इतनी थी। और उसके बाद वो कहानी ख़त्म हो जाती है। ये कहानी jatak katha की कहानी है। jatak katha नंबर 57 है। इसको थोड़ा तोड़ मड़ो के पेश किया गया है। आप भी चाहें तो इसमें थोड़ी बात अपनी तरफ से कह सकते हैं क्योंकि ये कथा है। इसमें जो सदाचार की एजुकेशन है, जो मॉरल एजुकेशन है, जो सील सील और प्रज्ञा की और आचार की जो समाधि की है, वो सिर्फ इतनी है कि किसी भी हालत में आप अगर बुद्धि के तेज हैं, व्यवहार के तेज हैं, सच बोलते हैं और आप त्याग करने की कोशिश कर सकते हैं और क्विक आपका माइंड है, मन है, तो आप शत्रु पर भी विजय पा लेंगे। धन्यवाद।